सपोज कि Organisation में एक एम्प्लॉय की कंप्लेन आती है, there was a complaint against a employee. तो वहाँ पर क्या हुआ कि उस Organisation के जो एमडी थे, मैनेजिंग डायरेक्टर थे business organisation के, उन्होंने एक ग्रुप बनाया, ग्रुप ऑफ एम्प्लॉय जो है वो क्रिएट किया, एक ग्रुप क्रिएट किया जहाँ पर उन्होंने फाइनेंस डिपार्टमेंट से एक एम्प्लॉय को लिया, एचआर डिपार्टमेंट से एक एम्प्लॉय को लिया, एक एम्प्लॉय यूनियन या फिर एम्प्लॉय रिप्रेजेंटेटिव को लिया और एक मैनेजमेंट से जो है टॉप मैनेजमेंट से एक एम्प्लॉय को वहाँ पर रखा और उन्होंने इनका जो है एक ग्रुप बना दिया। और ये ग्रुप को क्या कहा कि आप जो है इन्वेस्टिगेट करिए और रिपोर्ट प्रेजेंट करिए कि एम्प्लॉय ने क्या किया था, वो गिल्टी है कि नहीं गिल्टी है, क्या उसको पनिशमेंट मिलना चाहिए, वो सारी चीज़ों का वहाँ पर आप जो है इन्वेस्टिगेट करके रिपोर्ट दीजिए एमडी को। क्लियर? तो ये जो ग्रुप बनाया गया इसी को क्या कहा जाता है, Committee कहा जाता है। The group form is called a committee, यानी कि समिति। तो Committee क्या हो गया, the committee are the association of organisational people who come together to analyse, investigate and discuss the issues of concern and reach to the final conclusion. तो वहाँ पर क्या था कि वहाँ पर जो है एम्प्लॉय के अगेंस्ट कंप्लेन आया तो उस कंप्लेन को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, उसके लिए जो भी प्रॉपर, अ, डिसीजन लेना है उसके लिए वहाँ पर क्या हुआ कि अलग-अलग डिपार्टमेंट से एम्प्लॉय को बुलाकर उनका एक ग्रुप क्रिएट कर दिया गया। तो वही चीज़ क्या होती है, Committee होती है। क्लियर? समटाइम हम इनको बोर्ड, कमीशन, टास्क फोर्स या फिर टीम के रूप में बुलाते हैं या फिर रिप्रेजेंट करते हैं। तो Committee या फिर कमीशन या फिर बोर्ड, टास्क फोर्स, टीम, किसी भी नाम से हम इसको बुला सकते हैं। तो यह है association of organisational people who come together to analyse, investigate and discuss the issues of concern and reach to the final conclusion. The committee is required to deal only with those problems that are assigned to it and cannot act on the activities which are beyond the defined jurisdiction. यानी कि जिस पर्पज के लिए Committee बनाई गई है उसी पर्पज को जो है Committee डील करेगी, उसके अलावा किसी दूसरे मैटर में अपना हाथ नहीं डालेंगे। क्लियर? तो आपको जो है एम्प्लॉय के इन्वेस्टिगेट, एम्प्लॉय के अगेंस्ट कंप्लेन आई थी उसको इन्वेस्टिगेट करना है, तो आपको जो है सिर्फ उसी पर फोकस करना है उस Committee को, बाकी आपको दूसरे प्रॉब्लम पर वहाँ पर फोकस नहीं करना है। क्लियर? जैसे कि और अलग-अलग टाइप की कमिटीज़ यहाँ पर बनाई जा सकती हैं। फाइनेंस रिलेटेड प्रॉब्लम है तो फाइनेंस Committee, बजट से रिलेटेड आपको जो है वहाँ पर कुछ सुझाव चाहिए तो बजट Committee बना दीजिए, वेलफेयर Committee बना सकते हैं, marketing committee, grievance redressal committee हर जगह होता है कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी ग्रेवियंस है तो आप इस Committee के पास जाकर अपनी ग्रेवियंस को वहाँ पर बता सकते हैं, वहाँ पर जो है आपको, अ, सजेशंस दिए जाएँगे, सुझाव दिए जाएँगे या फिर मैनेजमेंट को बताया जाएगा कि वो क्या चेंजेस कर सकते हैं। क्लियर? अब इस Committee में जो मेंबर्स होते हैं वो अलग से कहीं से नहीं आएँगे, बल्कि जो अलग-अलग डिपार्टमेंट हैं उसी में से उठाकर जो है आप एक ग्रुप बना देते हो, Committee बना देते हो और वो जो है, जो भी उनको टास्क दिया जाता है उसको परफॉर्म करते हैं। यानी कि ये जो मेंबर्स हैं इनके पास Committee का जो टास्क है उसको कंप्लीट करने के अलावा बाकी भी टास्क होते हैं जिनको उनको कंप्लीट करना होता है। जैसे कि आपने फाइनेंस डिपार्टमेंट से एक एम्प्लॉय को लाया तो अब वो फाइनेंस डिपार्टमेंट में ऑलरेडी कोई ना कोई काम कर रहा होगा, अब उसके साथ साथ उसको जो Committee का काम है उसको भी करना होगा। तो members in a committee have other duties to perform and they normally work for part time basis. तो Committee में जो है वो पार्ट टाइम होते हैं, फुल टाइम उनका उनके डिपार्टमेंट में काम होता है। Committee में प्रोवाइड रिकमेंडेशन और just transfer information to management. तो Committee क्या करती है, वो अपने मैनेजमेंट को रिकमेंडेशन देती है या फिर इंफॉर्मेशन उनको देती है, बाकी उसको मानना है कि नहीं मानना है वो मैनेजमेंट का फाइनल डिसीजन होता है। तो मैनेजमेंट ने जिस पर्पज के लिए Committee बनाई होती है वो अपना पर्पस सॉल्व करके वो रिपोर्ट दे देते हैं मैनेजमेंट को, फिर फाइनल डिसीजन मैनेजमेंट लेती है। तो representation of different interest group, यहाँ पर क्या होता है कि अलग अलग इंटरेस्ट ग्रुप का रिप्रेजेंटेशन होता है। भाई Committee में किसी एक डिपार्टमेंट से ही सारे एम्प्लॉय को नहीं रखते हैं, Committee में अलग अलग लोग होते हैं और अलग अलग डिपार्टमेंट से अलग अलग जो एरिया को रिप्रेजेंट करने वाले लोग वहाँ पर Committee में होते हैं। जैसा कि आजकल आप देखते होंगे कि जब भी कोई प्रॉब्लम आती है, कोई हड़ताल होता है, तो वहाँ पर सरकार एक Committee बना देती है। उस Committee में अलग अलग लोगों जो है वो शामिल होते हैं और फिर वो जो है रिपोर्ट इन्वेस्टिगेट करके अपना रिपोर्ट जो है गवर्नमेंट को देते हैं, फिर गवर्नमेंट फाइनल डिसीजन वहाँ पर लेती है। तो फंक्शन के अकॉर्डिंग या नीड के अकॉर्डिंग जो है अलग अलग टाइप की कमिटीज़ हो सकती हैं। जैसे कि एक committee that provide guidance, direction and control to a project within an organisation, उसको हम स्टीयरिंग Committee कहते हैं। स्टीयरिंग जैसे गाड़ी गाड़ी को चलाने के लिए स्टीयरिंग होता है ना, जो कि डायरेक्शन देता है कि अगर आपको लेफ्ट मुड़ना है तो आपने स्टीयरिंग को लेफ्ट घुमा दिया। तो इसी तरीके से Organisation में जो डिफरेंट प्रोजेक्ट चल रहे होते हैं उनको गाइड करने के लिए, उनको डायरेक्ट करने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए जो Committee होती है उसको हम स्टीयरिंग Committee कहते हैं। इसी तरीके से एक group formed for the purpose of nominating candidate for office और the board in an organisation, उसको हम नॉमिनेटिंग Committee कहते हैं। यानी कि अगर आपके यहाँ पे कोई वैकेंसी है या फिर बोर्ड में किसी मेंबर की वैकेंसी है, उस बोर्ड में मेंबर बनने के लिए आपको नॉमिनेशन चाहिए तो आप नॉमिनेटिंग Committee के पास जाएंगे। नॉमिनेटिंग Committee जो है वो नॉमिनेट करेगी कि उस बोर्ड का कौन मेंबर बन सकता है। इसी तरीके से एक committee to accomplish a particular task और to oversee a specific area in need of control और ओवरसाइट, उसको हम स्पेशल Committee कहते हैं। यानी कि कोई अचानक से स्पेशल प्रॉब्लम आ गई जिसके लिए आपने अलग से कोई Committee नहीं बनाई है, तो उसके लिए आप जो है आप स्पेशल Committee बना देते हैं। तो फंक्शंस के अकॉर्डिंग, नीड के अकॉर्डिंग अलग अलग कमिटीज़ बन सकती है। तो Committee कुछ नहीं है, ये ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज़ होते हैं जो कि डिफरेंट एरिया से होते हैं, जो एक साथ आते हैं और किसी भी प्रॉब्लम को एनालाइज करते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं, डिस्कस करते हैं और एक फाइनल कंक्लूजन पर आते हैं रिकमेंडेशन के साथ। तो यही Committee होती है। Wish you all the best, keep watching.